नमो नारायण मित्रों, मैं राहुलेश्वर स्वागत करता हूं आप सभी का भाग्य मंथन में। भाद्रपद मास शुरू हो चुका है और एक नया भ्रम जन्माष्टमी को लेकर हमारे सामने आकर के खड़ा हो चुका है। जन्माष्टमी 6 सितंबर 2023 को है या 7 सितंबर को? मित्रों, इसको बहुत ही साधारण तरीके से समझने का एक नियम है कि रोहिणी नक्षत्र कब शुरू हो रहा है और कब ख़त्म हो रहा है। देखिए, जो रोहिणी नक्षत्र है 6 सितंबर को सुबह नौ बज के बीस मिनट पर शुरू हो रहा है और इसकी समाप्ति 7 सितंबर 2023 को सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट पर हो रही है। अब इस नियम को लेकर के चलें तो 6 सितंबर 2023 का जो दिन है, गृहस्थ जीवन जो लोग जी रहे हैं उनके लिए यह दिन जन्माष्टमी मनाने के लिए अति शुभ है। इस दिन रोहिणी नक्षत्र और रात्रि पूजा में पूजा का पूरा का पूरा शुभ मुहूर्त आपके लिए बन रहा है। भगवान कृष्ण का जन्म क्योंकि रात को हुआ था, इसीलिए 6 सितंबर गृहस्थों के लिए बिल्कुल ठीक है। 7 सितंबर की भी मान्यता यह है कि इस दिन वैष्णव संप्रदाय के लोग जन्माष्टमी मनाएंगे। साधु संत और सन्यासियों के लिए भी यहाँ पर देखा जाए तो 7 सितंबर का दिन रहेगा जन्माष्टमी मनाने का, और दही हांडी उत्सव भी इस दिन मनाया जाता है। तो 6 तारीख को जन्माष्टमी गृहस्थों के लिए है और 7 सितंबर 2023 का जो दिन है वो साधु संत सन्यासियों वैष्णव संप्रदाय के लिए और हांडी उत्सव के लिए। अब एक और बात करते हैं, श्री कृष्ण पूजा का समय कब है, जो कि हम व्रत रखते हैं उसके बाद रात्रि में जब कृष्ण भगवान का जन्म होता है तो पूजा का सही समय कौन सा है? तो यह भी 6 सितंबर 2023 को रात्रि के समय ग्यारह सत्तावन से यह शुरू हो जाएगा और बारह बज के बयालीस मिनट तक रहेगा। कुल इसकी अवधि जो है 46 या 47 मिनट के आसपास रहेगी। तो यह आप ध्यान रखिए। आप सभी को भाग्य मंथन परिवार की ओर से जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं।